अगर आप लोग एलियंस में, उनकी दुनिया में और साइंस और फिक्शन की कहानियों पे यकीन रखते हैं तो ये मूवी आपको बहुत पसंद आएगी। ये कहानी है एक इन्वेंटर फादर और सन की, जिनके बीच में फंसी होती है इनकी मॉम। आइए देखते हैं कि इस मूवी की कहानी आखिर है क्या। कहानी की शुरुआत में हमें 20 साल पुराना टाइम दिखाया जाता है, जहां मार्टी, डेविड और वेरोनिका खूब एंजॉय कर रहे होते हैं। मार्टी और डेविड को चीजें बनाने का बहुत शौक होता है और इसी वजह से उन्होंने अपने घर में एक वर्कशॉप बनाई होती है, जहां वो अपने सारे प्रोजेक्ट्स पे काम करते हैं। वेरोनिका इन दोनों से प्यार तो बहुत करती है, मगर इनके इन प्रोजेक्ट से बहुत तंग होती है। अक्सर वेरोनिका और मार्टी की इन सब चीजों पे काफी लड़ाइयाँ भी होती थी, मगर हमेशा दोनों एक दूसरे को समझ जाते थे और मना लेते थे। मगर इस बार बात ज्यादा ही बढ़ जाती है। ऐसा क्यों होता है, इसका जवाब हमें आगे मूवी देखते हुए मालूम होगा। अब हम प्रेजेंट डे में आ चुके हैं, जहां डेविड एक बड़ा साइंटिस्ट बन चुका होता है। डेविड अपने दोस्त बिल के साथ एक ऐसी एनर्जी बनाने की कोशिश कर रहा होता है जिसके जरिए वो सितारों के जहान में जल्दी जा सके, ना कि इतने सालों का सफर तय करके। दोनों बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं और एक मशीन बनाने में कामयाब भी हो जाते हैं, पर जब वो उस मशीन को टेस्ट करते हैं तो वो बेकार निकलती है। बिली और डेविड दोनों ही इस सब की वजह से काफी फ्रस्ट्रेट होते नजर आते हैं। इस सब के बाद डेविड अपने डैड मार्टी से मिलने घर जाता है। दरवाजे से अंदर दाखिल होते समय उसको पुलिस की तरफ से दिया हुआ एक नोटिस मिलता है, जिसमें घर खाली करने का ऑर्डर दिया गया होता है। डेविड ये देखकर परेशान हो जाता है। यहाँ हमें दिखाया जाता है मार्टी, जो कि अपने होश व हवास में नहीं होता, उसे बस हर वक्त कुछ न कुछ बनाना होता है और इसी वजह से उसने अपना पूरा घर एक कबाड़ खाना बना रखा होता है। पूरे घर में उसके प्रोजेक्ट्स का सामान होता है। डेविड मार्टी को समझाता है कि उसे ये सब फेंक देना चाहिए, इससे पहले पुलिस उसको घर से निकाल दे। मार्टी उसकी नहीं सुनता और बार-बार उसको वहाँ से जाने को कहता रहता है। डेविड फिर भी उसके पीछे पड़ा रहता है और बार-बार उससे यही बात दोहराता रहता है। मार्टी दिमागी तौर पे स्टेबल नहीं होता तो डेविड से शदीद चढ़कर वो उसको जोर से धक्का देता है, जिसकी वजह से उसकी दिल की धड़कनें तेज हो जाती है और उसे तंगी होने लगती है। दोस्तों, हम आपको बताते चले कि डेविड को गंदगी से शदीद नफरत होती थी। वो अपने इर्द गिर्द गंद बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। जब मार्टी ने उसको धक्का दिया तो उसके ऊपर वहाँ रखा हुआ सामान धूल और मिट्टी आकर गिर गई। इस वजह से वो एकदम अपने आपे से बाहर हो गया। मार्टी उसे सॉरी करता है, लेकिन तब तक डेविड अपनी गाड़ी तक जा चुका होता है और शदीद गुस्से में वहाँ से चला जाता है। वो अपनी लैब वापस चला जाता है।
दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक रे नामी आदमी असिस्टेंट से लड़कर डॉक्टर सिल्वर के ऑफिस में चला जाता है। हर साल डॉक्टर सिल्वर एक कॉन्फ्रेंस रखती हैं और रे काफी सालों से उस कॉन्फ्रेंस में एक स्पीकर की तरह आता है। इस बार उसका नाम उस लिस्ट में नहीं होता, इस वजह से वो डॉक्टर सिल्वर के पास आता है। डॉक्टर सिल्वर कहती है कि मैंने ही तुम्हारा नाम निकाला है क्योंकि तुम्हारे पास कोई काम का टॉपिक नहीं होता जिस पे तुम बात करो। तुम हर वक्त एलियंस के बारे में बात करते रहते हो। रे कहता है कि एलियंस हमारे बीच हैं, आपको यकीन करना होगा। रे डॉक्टर सिल्वर से अच्छी खासी बहस करके वहाँ से चला जाता है। रे एलियंस के बारे में सबूत ढूंढने के लिए एक पार्क में जाता है। वो अपना कैमरा सेट कर ही रहा होता है कि तभी वहाँ उसे एक एलियन शिप नजर आती है जिसको यूएफओ कहते हैं। रे की तो जैसे किस्मत ही खुल जाती है और वो फौरन उस यूएफओ की ढेर सारी तस्वीरें खींच लेता है। वो उस यूएफओ का पीछा करता रहता है, मगर तभी वो यूएफओ आसमान से जैसे एकदम गायब हो जाती है। रे बड़ा परेशान हो जाता है कि ये कहाँ गई एकदम। उसी वक्त उसे वहाँ एक लड़की मिलती है जिसका नाम होता है जॉर्डन। जॉर्डन रे से पूछती है कि वो वहाँ क्या कर रहा है, क्योंकि रे उस यूएफओ को देखकर शदीद एक्साइटेड होता है। तो रे उससे पूछता है कि क्या तुमने भी वो यूएफओ देखा, मगर वो रे को कहती है कि नहीं, जब ऐसा कुछ होता ही नहीं है तो किसी को नजर क्यों आएगा। दूसरी तरफ डेविड भी इसी पार्क की तरफ आता है क्योंकि ये वही जगह होती है जहाँ बचपन में वो अपनी मॉम वेरोनिका के साथ आता था। उसी वक्त डेविड के सर पे से वही यूएफओ गुजरता है। उस यूएफओ को देखकर डेविड की फिर से तबीयत खराब होने लगती है। वो एकदम शदीद चक्कर खाता है। इस सब की वजह से वो फौरन वापस लैब में जाता है। सब उसकी ये हालत देखकर उसे पूछते हैं कि उसे क्या हुआ है, मगर उसकी हालत इतनी अजीब हो रही होती है कि वो कुछ बोल नहीं पाता। डेविड अपने ऑफिस में बैठा इस सब के बारे में सोच रहा होता है और जरा अपना दिमाग क्लियर कर रहा होता है कि तभी बिल वहाँ आ जाता है। बिल आकर उससे इनके प्रोजेक्ट के बारे में बात करने लग जाता है। बिल को महसूस होता है कि जैसे डेविड कुछ परेशान है। वो उससे पूछने की कोशिश करता है कि क्या हुआ है उसे, पर वो कोई जवाब नहीं देता और वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ कहानी शुरू होती है जॉर्डन की। जॉर्डन एक बहुत ही टैलेंटेड पेंटर होती है। वो योगा कर रही होती है कि तभी उसे बेथ का फोन आता है। बेथ एक गैलरी की ओनर होती है। बेथ जॉर्डन की पेंटिंग अपनी गैलरी में डिस्प्ले पे रखती है और उनको बेचती है। बेच के अपना कमीशन रख के वो जॉर्डन को बाकी पैसे दे देती है। जॉर्डन की जल्द ही उसकी गैलरी में एग्जीबिशन होती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डेविड की तबीयत में ज्यादा सुधार नहीं आया होता। वो बैठा यूएफओ के बारे में पढ़ रहा होता है और उसे पता चलता है कि अक्सर अगर आपका सामना किसी यूएफओ से होता है तो आपकी तबीयत खराब हो सकती है। रात को बहुत देर हो जाती है, इसीलिए डेविड सो जाता है। डेविड की आंख उस यूएफओ के ख्वाब से खुलती है और वो एकदम घबरा के उठ जाता है। इस सब को इग्नोर करके वो काम पे चला जाता है और अपने प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू कर देता है।
बिल और डेविड समझ नहीं पा रहे होते कि उनकी इक्वेशन में ऐसा क्या गलत हुआ है कि वो इस मशीन को चला नहीं पा रहे। इन दोनों का ये प्रोजेक्ट नासा ने फंड किया होता है और उनको एक डेडलाइन दी होती है। दोनों उस डेडलाइन से पहले ये काम करना चाहते हैं। डेविड बिल को बताता है कि उन्हें हौसले से काम करना पड़ेगा, वरना जल्दबाजी में वो ये काम नहीं कर पाएंगे। डेविड वहाँ से निकलकर घर जाने लगता है कि तभी उसे उस UFO के डिजाइन में एक पोस्टर मिलता है। वो पोस्टर जॉर्डन की एग्जीबिशन का होता है। डेविड उस एग्जीबिशन में जाता है ताकि वो इस पेंटिंग को बनाने वाली से मिल सके। उसी वक्त डेविड की मुलाकात जॉर्डन से होती है। वो जॉर्डन को उसकी UFO पे बनाई हुई पेंटिंग के बारे में पूछता है कि ये तुमने कैसे बना ली। जॉर्डन उससे कहती है कि बस अपनी इमेजिनेशन से। डेविड उस पेंटिंग को खरीदना चाहता है। बेथ को डेविड की बातों पे यकीन नहीं आता तो तभी डेविड अपना कार्ड निकालकर बेथ को देता है और जॉर्डन को कहता है कि वो इस पेंटिंग के बारे में और जानना चाहता है। एग्जीबिशन से फ्री होकर डेविड और जॉर्डन कॉफी पीने जाते हैं। वहाँ की एक वेट्रेस कीकी डेविड को बहुत अच्छे से जानती होती है तो डेविड को जॉर्डन के साथ देखकर काफी खुश होती है और कहती है कि आज ये मुआवजा कैसे हो गया। कीकी जॉर्डन को कहती है कि तुम पहली हो जो इतनी प्यारी हो, वरना डेविड तो किसी काम का नहीं है। जॉर्डन काफी हंसती है। तभी वहाँ किसी की बर्थडे सेलिब्रेट हो रही होती है और जॉर्डन साथ मिलकर बर्थडे सॉन्ग गाती है। डेविड और वो एक दूसरे को बाय कहते हैं और अपने अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन डेविड मार्टी के घर जाता है और बाहर से सफाई शुरू करता है। तभी वहाँ एक ऑफिसर आता है और डेविड उसे घर साफ करने के लिए थोड़ा वक्त मांगता है। वो ऑफिसर उसे दो और हफ्तों का टाइम दे देता है। डेविड मार्टी को बुलाता है और दरवाजा खोलने का कहता है, मगर मार्टी दरवाजा नहीं खोलता और डेविड से काफी लड़ता है। मार्टी गुस्से में आकर डेविड पे कूड़ा कचरा फेंक देता है और डेविड फिर वहाँ से चला जाता है। वो उसी पार्क में जाता है और वहाँ उसकी मुलाकात जॉर्डन से भी होती है। जॉर्डन उसे पीछे से डरा देती है। दोनों बैठे वहाँ बातें कर रहे होते हैं। तभी डेविड जॉर्डन को बताता है कि मैंने एक UFO देखा है तुम्हारी पेंटिंग जैसा, और अब मुझे अजीब हैलुसिनेशंस हो रही हैं और ख्वाब आ रहे हैं एलियंस के। जॉर्डन ये सुनकर हैरान होती है और उसका माइंड डाइवर्ट करने की कोशिश करती है। वो उसको अपने घर लेकर जाती है जो पार्क के बिल्कुल साथ ही होता है। डेविड को जॉर्डन का घर काफी पसंद आता है। वहाँ जॉर्डन की बहुत सी और पेंटिंग्स होती हैं। डेविड और जॉर्डन के दिल में एक दूसरे के लिए फीलिंग्स डेवलप होना शुरू हो जाती हैं। जॉर्डन डेविड से पूछती है कि क्या तुम्हें पेंटिंग करने का शौक नहीं? तो डेविड उसे कहता है नहीं, और न कभी कोशिश की है। वहीं एक पोर्ट्रेट होता है जो आधा जॉर्डन ने बनाया हुआ होता है। जॉर्डन उसका हाथ पकड़कर उसको पेंट करना सिखाती है।
डेविड पेंट करते करते एकदम जैसे पागल सा हो जाता है और पोर्ट्रेट पे वो उस एलियन की तस्वीर बना लेता है जो उसको ख्वाब में आता है। जॉर्डन उसे पीछे हटाती है और उसे रिलैक्स करने को कहती है। डेविड उसे इस चीज के लिए सॉरी कहता है। वो टाइम देखता है तो वो लेट हो रहा होता है। वो जॉर्डन को बाय कहता है, साथ ही साथ वो उसे डेट पे ले जाने के लिए भी बोलना चाहता है, मगर नहीं बोल पाता। जॉर्डन खुद ही समझ जाती है और हाँ कह देती है। जॉर्डन बेथ के पास जाती है अपना चेक लेने। बेथ उसे कहती है कि हम जल्द एक और सक्सेसफुल एग्जीबिशन करेंगे। जॉर्डन बेथ को अपने और डेविड के बारे में बताती है। बेथ ये सुनकर बहुत खुश हो जाती है। दूसरी तरफ रे को जॉर्डन की एग्जीबिशन का पोस्टर मिलता है और उसे याद आता है कि ये तो वही लड़की है जिसको इसने उस पार्क में UFO के टाइम पे देखा होता है। रे को जॉर्डन पे शक हो जाता है। वो उस गैलरी में पहुंचता है और बेथ से जॉर्डन के बारे में पूछताछ करता है। बेथ जॉर्डन को वापस गैलरी में बुलाती है ताकि वो रे से मिल सके और उसको भी अपनी पेंटिंग सप्लाई कर सके। जॉर्डन आने के लिए मान जाती है, पर जैसे ही वो गैलरी में दाखिल होकर रे को देखती है तो फौरन वहाँ से भाग जाती है और बेथ को कॉल करके बहाना बना देती है ना आने का। रे ये सुनकर काफी मायूस हो जाता है। बेथ से वो जॉर्डन का कार्ड और एड्रेस मांगता है। बेथ उसे एड्रेस तो नहीं पर जॉर्डन का कार्ड जरूर देती है। वो कार्ड लेने जाती है कि तभी रे उसकी डायरी में से जॉर्डन के एड्रेस की तस्वीर खींच लेता है और चला जाता है। रे उसे ढूंढने निकल जाता है और तभी रास्ते में उसे जॉर्डन मिलती है। जॉर्डन को पता होता है कि रे उसका पीछा कर रहा है तो वो जान के उसको एक बिल्डिंग तक ले जाती है और एक जगह बंद कर देती है। जॉर्डन वहाँ से भागने ही वाली होती है कि उसे वहाँ का पुलिस ऑफिसर पकड़ लेता है। जॉर्डन से कहती है कि मैं यहाँ सिर्फ इसीलिए आई क्योंकि एक इंसान मेरा पीछा कर रहा है। तभी रे वहाँ भागते हुए उसके पीछे आता है। पुलिस ऑफिसर जॉर्डन को वहाँ से जाने को कहता है और रे को धमकी देता है कि वो ये सब छोड़ दे। इस तरह जॉर्डन फिर से रे के हाथों से निकल जाती है। डेविड और जॉर्डन की डेट का टाइम आता है और वो तैयार तो बहुत अच्छा होकर आती है, मगर सर पर एक एलियंस वाली टोपी पहनी होती है। डेविड उसको देखकर बहुत हंसता है। डिनर के बाद वो घर जाते हैं और टीवी देखते देखते दोनों की आंख लग जाती है। वहीं फिर से डेविड को वो एलियन ख्वाब में आता है और वो जाग जाता है घबरा कर। जॉर्डन उसे तसल्ली देती है। वो दोनों कमरे में सोने जाते हैं और एक दूसरे के साथ रोमांस करते हैं। अगले दिन सुबह डेविड उठकर अपनी लैब चला जाता है और जॉर्डन अपने काम से। डेविड और बिल बहुत मेहनत करते हैं पर अब तक अपनी उस मशीन को चलाने का तरीका नहीं निकाल पाए होते। डेविड को तभी लिज का फोन आता है जो उसे फौरन घर आने का कहती है। लिज मार्टी की नेबर होती है। मार्टी अपने एक नेबर जिसने उसकी रिपोर्ट पुलिस में की होती है उससे लड़ पड़ता है और उसे चोटें लगी होती हैं। डेविड वहाँ पहुँचता है और लिज को रिक्वेस्ट करता है कि वो मार्टी को हॉस्पिटल ले जाए। डेविड वापस काम पे भागता है और लिज मार्टी को हॉस्पिटल ले जाती है।
डेविड और बिल काम कर रहे होते हैं कि तभी उनके पास जॉर्डन आ जाती है। जॉर्डन को वहाँ देख डेविड खुश हो जाता है। वो इन दोनों की बोर्ड पे लिखी इक्वेशन पढ़ती है और एकदम कह उठती है कि ये गलत है। बिल का तो जैसे मीटर ही घूम जाता है कि ये गलत कैसे हो सकती है। उसने इस पे दिन रात मेहनत की है। डेविड जॉर्डन को बाहर ले जाता है और उसे कहता है कि ये क्या था। वो कहती है कि मैंने तो सिर्फ मजाक किया था। डेविड को ये अच्छा नहीं लगता और वो उस पे बहुत गुस्सा होता है। जॉर्डन वहाँ से सब रिश्ते तोड़कर चली जाती है। डेविड को तब सब बहुत बुरा लग रहा होता है, पर कुछ देर बाद उसे रियलाइज होता है कि जॉर्डन पे वो ज्यादा ही बोल गया है। दूसरी तरफ जॉर्डन अपने घर में उदास बैठी होती है कि तभी उसके घर की बेल बजती है। वो दरवाजा खोलती है तो उसकी मॉम आई होती है। वो अपनी मॉम को देखकर काफी खुश हो जाती है और उनके आने का सबब पूछती है। दोस्तों, यहाँ इन दोनों की बातों से हमें मालूम होता है कि जॉर्डन एक एलियन है। हो गए ना हैरान। जॉर्डन की मॉम उसे बताती है कि रे हमारी नस्ल के बारे में सबको बताकर हमारे लिए मुश्किल खड़ी करना चाहता है और हमें इस सबसे पहले यहाँ से जाना होगा। जॉर्डन बहस करती है, डेविड के लिए रुकना चाहती है, मगर उसकी मॉम नहीं मानती और उसे कहती है कि तुम कल घर चलोगी बस। जॉर्डन बहुत उदास हो जाती है और रोने लगती है क्योंकि वो डेविड को और इस दुनिया को छोड़कर नहीं जाना चाहती। दूसरी तरफ मार्टी को रियलाइज होता है कि वो डेविड के साथ कितना गलत कर रहा है। उसे घर में बैठे पैनिक अटैक्स आते हैं। लिज उसको हॉस्पिटल लेकर भागती है और डेविड को भी बुला लेती है। डेविड को यकीन नहीं आता कि मार्टी को पैनिक अटैक्स आए हैं। डेविड उससे मिलने जाता है और ये सुनकर कि मार्टी अब अपने आप को बदलना चाहता है, वो खुश हो जाता है। डेविड भी जॉर्डन को मनाने जाता है, पर जॉर्डन दरवाजा नहीं खोलती। मार्टी घर आ जाता है और डेविड लिज के साथ मिलकर उसका घर साफ करने में लग जाते हैं। वो सब तब वेरोनिका को काफी मिस कर रहे होते हैं। तभी सामान में से डेविड को मार्टी का बनाया हुआ मेटल का वो पीस मिलता है जो बिल्कुल उस UFO की तरह होता है। वो उसको लेकर अपनी लैब जाता है और इक्वेशन पे फोकस करता है और रियलाइज करता है कि जॉर्डन ठीक थी, इक्वेशन वाकई गलत है। वो इक्वेशन को ठीक करने लग जाता है और मशीन चलाता है तो मशीन वाकई चल जाती है। बिल और डेविड की तो लॉटरी ही खुल जाती है। डेविड ये बताने जॉर्डन के पास जाता है, पर तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। जॉर्डन घर खाली करके जा चुकी होती है और वहाँ एक बूढ़ी औरत होती है जो उसके घर की सफाई कर रही होती है। डेविड जॉर्डन को ढूंढते उसी पार्क में जाता है और वहाँ उसे वो मिल जाती है। वहाँ रे भी उनका पीछा करता है। डेविड जॉर्डन से माफी मांगता है और उसे जाने से रोकता है। जॉर्डन के पास कोई और ऑप्शन नहीं होता तो उसे वहाँ से जाना होता है। डेविड उसे कहता है, तुम ठीक थी, वो इक्वेशन गलत थी, पर तुम्हें कैसे पता? जॉर्डन कहती है कि मेरे डैड फिजिक्स के टीचर थे, बस इसीलिए। तभी वहाँ रे आ जाता है और वहीं UFO भी। रे अपने कैमरा से उस UFO की और तस्वीरें लेता है। इससे पहले कि वो डेविड को रोक सके, जॉर्डन पकड़े जाने के डर से जल्दी से अपनी घड़ी का एक बटन दबाती है और वो दोनों UFO के अंदर पहुंच जाते हैं। डेविड खौफजदा हो जाता है। जॉर्डन उसे सारी बात बताती है कि मैं एक एलियन हूँ, मगर मेरी तुम्हारे लिए फीलिंग सच्ची है। ये रे हमारे बारे में दुनिया को बताकर हमें मुश्किल में डाल देता, इसीलिए मैं भाग गई। जॉर्डन चाहती है कि डेविड उसके साथ चले, मगर ये मुमकिन नहीं हो सकता। मगर वक्त के भी क्या कहने। जॉर्डन रे के साथ जाकर डील करती है कि मैं तुम्हें मशहूर करूंगी, जिसके बदले तुम हमारा पीछा छोड़ दोगे। वो रे की एक बहुत सक्सेसफुल किताब लिखने में मदद करती है और इस वजह से डॉक्टर सिल्वर रे को उसका छीना हुआ मुकाम वापस दे देती हैं। मार्टी और डेविड भी अब खुशी खुशी साथ रहते हैं और जॉर्डन और डेविड की लव स्टोरी भी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी कहानी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। ऐसी और मूवीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.